आज हम बात करने वाले हैं Computer Science क्लास इलेवेंथ के सिलेबस के बारे में। सो, आप लोग क्लास टेंथ पास कर चुके हैं और अब आ चुके हैं क्लास इलेवेंथ में। और यदि आपने क्लास इलेवेंथ में Computer Science अपना सब्जेक्ट चूज़ किया है तो ये वीडियो आपके लिए है। इसमें हम डिस्कस करेंगे क्लास इलेवेंथ में Computer Science में आपको कितने टॉपिक्स हैं, आपको क्या-क्या पढ़ना है और डिफरेंट टॉपिक्स में कितने नंबर्स डिवाइडेड हैं और आपके प्रैक्टिकल का सिलेबस क्या है, थ्योरी और प्रैक्टिकल अलग-अलग क्या होता है। यदि आपके पास सिलेबस नहीं है तो आप C B S E C S I P dot in पर जा सकते हैं। इसमें जाने के बाद आप यहाँ पर CBSE syllabus पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ का सिलेबस मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ नीचे जाना है और अपने सिलेबस पर क्लास इलेवेंथ Computer Science पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको रिवाइज्ड सिलेबस CBSE का 2021 का मिल जाएगा। तो मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है। तो चलिए अब हम डिस्कस करते हैं सिलेबस को, जो कि मैं पहले से ही डाउनलोड कर चुका हूँ। तो ये रहा आपका सिलेबस। तो यहाँ पर आपको तीन यूनिट्स हैं। फर्स्ट यूनिट है computer system and organisation, second unit है computational thinking and programming, third unit है सोसाइटी लॉ एंड एथिक्स। तो ये तीन यूनिट्स, फर्स्ट यूनिट जो आपकी है कंप्यूटर सिस्टम एंड ऑर्गेनाइजेशन, वो 10 मार्क्स की है। Computational thinking and programming 45 marks की है। Society law and ethics 15 marks की है। तो इस तरीके से आपके टोटल 70 मार्क्स का पेपर होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपका पेपर का स्ट्रक्चर क्या रहेगा। तो क्लास इलेवेंथ में Computer Science में आपके दो पार्ट्स हैं, थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल। थ्योरी आपका 70 मार्क्स का रहेगा, प्रैक्टिकल आपका 30 मार्क्स का रहेगा। तो इस तरीके से ये टोटल मिलकर आपके 100 मार्क्स बनाते हैं। तो इसमें से 70 मार्क्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये थ्योरी के हैं। इसके बाद हम लास्ट में डिस्कस करेंगे प्रैक्टिकल, जो कि आपका कंसिस्ट करेगा 30 मार्क्स। तो आपने यहाँ पर देखा तीन यूनिट्स, ये सारी थ्योरिटी, थ्योरेटिकल यूनिट हैं जो कि थ्योरी का पार्ट, अ, आपका कंप्लीट करने वाली हैं और ये टोटल 70 मार्क्स की हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो, जो कि आपकी सेकेंड यूनिट है वो 45 मार्क्स की है, बाकी दोनों यूनिट्स मिलाकर आपकी 25 मार्क्स की है और ये सेकेंड यूनिट अकेला 45 मार्क्स की है।
तो आपको सेकेंड यूनिट पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है और इसको काफ़ी बढ़िया तरीके से तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर आप नीचे देखेंगे अपने सिलेबस में, जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर यूनिट वन, यूनिट टू और यहाँ पर यूनिट थ्री दिया हुआ है। इसके बाद आप यहाँ नीचे आएंगे तो यहाँ पर प्रैक्टिकल सिलेबस दिया हुआ है और प्रैक्टिकल आपका क्या-क्या कंस्टिट्यूट करता है, थर्टी मार्क्स आपके कैसे बने हुए हैं, ये आपके थर्टी मार्क्स यहाँ पर दिए हुए हैं कैसे रहेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं टोटल थर्टी मार्क्स यहाँ लिखा हुआ है। तो यहाँ पर लैब टेस्ट लिखा हुआ है ट्वेल्व मार्क्स का, रिपोर्ट फाइल लिखी हुई है टेन मार्क्स की, प्रोजेक्ट लिखा हुआ है एट मार्क्स का। तो जो लैब टेस्ट होगा यहाँ पर जो ट्वेल्व मार्क्स आपको दिख रहे हैं ये आपका फाइनल एग्जामिनेशन में होगा। तो फाइनल एग्जामिनेशन में आपको एक क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा और आपको बोला जाएगा आप कंप्यूटर लैब में जाइए, कंप्यूटर पर बैठिए और ये सारे प्रोग्राम्स बनाइए। तो कुछ उसमें आपको क्वेश्चंस रहेंगे जिनको आपको कंप्यूटर पर प्रैक्टिकली बनाना पड़ेगा, तो वो आपका ट्वेल्व मार्क्स का रहेगा। उसके अलावा रिपोर्ट फाइल और वाइवा। रिपोर्ट फाइल वो है जो आप साल भर जब आप फर्स्ट यूनिट, सेकेंड यूनिट और थर्ड यूनिट पढ़ेंगे तब आपको कुछ प्रोग्राम्स कराए जाएंगे उन यूनिट्स में से। तो आपको क्या करना है, उनको कंप्यूटर पर बनाना है और एक फाइल में आपको लिख लेना है। तो ये फाइल आपकी सेवन मार्क्स की रहेगी जो कि आप साल भर बनाएंगे। उसके बाद आपका फाइनल प्रैक्टिकल जो होगा उसमें एक वाइवा भी होगा, तो ये वाइवा रहेगा थ्री मार्क्स का। तो इस तरीके से ये दोनों मिला के आपके टेन मार्क्स बनते हैं। इसके बाद आता है प्रोजेक्ट का नंबर। तो आप फर्स्ट, सेकंड और थर्ड यूनिट में जो भी पढ़ेंगे उसमें आपको उन सब का यूज़ करके एक सॉफ्टवेयर बनाना है। यस, ये प्रोग्रामिंग है तो आपको एक सॉफ्टवेयर बनाना पड़ेगा। तो वो सॉफ्टवेयर उसके साथ आपको सबमिट करना पड़ेगा, उसका कोड जो कि आपने बनाया है उसको एग्जीक्यूट करके दिखाना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं that uses most of the concept that have been learned in C S class eleventh. यहाँ पर ट्वेल्थ नहीं रहेगा, यहाँ पर इलेवेंथ है, यहाँ पर इन्होंने मिस्टेक लिखा हुआ है। तो आपने जो क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है उस पर ही आपको एक प्रोजेक्ट यहाँ पर बनाना है। तो इस तरीके से आपका ये कंस्टिट्यूट करता है एट मार्क्स का। So twelve marks plus ten marks plus eight marks आपके टोटल होते हैं थर्टी मार्क्स। सो इस तरीके से आपके प्रैक्टिकल में थर्टी मार्क्स बनते हैं। तो आप अब समझ सकते हैं आपको यहाँ पर लैब टेस्ट में ट्वेल्व मार्क्स लाना है। अगर आप थर्टी आउट ऑफ थर्टी चाहते हैं तो रिपोर्ट फाइल आपको साल भर अच्छे से बनाना है। उसके बाद आपको बढ़िया से एक प्रोजेक्ट भी बनाना पड़ेगा। ये प्रोजेक्ट आपका टीम में बनेगा। आपको दो या तीन आपके फ्रेंड्स के साथ टीम में, ग्रुप में बना दिया जाएगा। उस ग्रुप में आपको कोई ना कोई टॉपिक पर एक छोटा सा सॉफ्टवेयर जैसा प्रोजेक्ट बनाना पड़ेगा। तो ये था आपका थर्टी मार्क्स का प्रैक्टिकल। चलिए अब हम फिर से थ्योरी पार्ट पर चलते हैं। यहाँ पर नीचे आएंगे आप तो कुछ प्रोग्राम्स लिखे हुए हैं जो कि आपको आपके सिलेबस में धीरे-धीरे जैसे कंप्लीट होता जाएगा तो आपको आपके सब्जेक्ट टीचर जो देंगे तो आपको इन सारे को फाइल में लिखना है। यहाँ पर कुछ सजेस्टेड हैं, ठीक है। इसके अलावा भी कुछ प्रोग्राम्स आपके टीचर्स आपको दे सकते हैं तो आपको उसको रिपोर्ट फाइल में लिखना है। तो ये रिपोर्ट फाइल आपका अभी से नए सिलेबस के अकॉर्डिंगली बन जाएगा। जब आपका सेशन स्टार्ट हुआ होगा तब आपका इसको भी बनाना पड़ेगा, एक आपको नोटबुक भी बनाना पड़ेगी। तो ये आपके तीन यूनिट्स हैं। तो फर्स्ट यूनिट को हम अभी डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट यूनिट है आपकी कंप्यूटर सिस्टम एंड ऑर्गेनाइजेशन, जो कि आपको दिलाएगी टेन मार्क्स। यहाँ से दस मार्क्स के क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो इसमें क्या है, इसमें बेसिक कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें आपको description of computer system and mobile system, CPU, memory, hard disk, input output और बैटरी, इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ना है। ये काफ़ी सिंपल टॉपिक है। तो आप देखेंगे कि बेसिक कंप्यूटर स्ट्रक्चर का आपको यहाँ पर पढ़ना है। ये फर्स्ट टॉपिक हुआ। सेकेंड टॉपिक है टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर कितने तरीके के होते हैं आपको उनके बारे में भी यहाँ पर पढ़ना है। पहला है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, दूसरा है सिस्टम सॉफ्टवेयर और थर्ड है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। सो इन सारे की डेफिनेशन आप यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। उसके बाद आप मेमोरी यूनिट्स पढ़ेंगे, ये भी काफ़ी सिंपल है। Bit, byte, M B, G B, T B, P B, ये सारे क्या कहलाते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक टॉपिक आता है बुलियन लॉजिक, जो कि आपके लिए बहुत ही नया टॉपिक है, आपने इसको कभी नहीं पढ़ा होगा। इस बुलियन लॉजिक में ये डिफरेंट गेट्स कहलाते हैं जो आप यहाँ पर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर not, and, or, NAND, NOR, XOR, not and truth truth tables and De Morgan law, logical circuits, ये सब आप यहाँ पर देखने वाले हैं। जैसे आपको मैं एक एग्जाम्पल दूँ तो ये मेरा एक एंड गेट है। तो इस तरीके के आप कुछ गेट्स पढ़ने वाले हैं। ये मेरा और गेट है, ये मेरा नॉट गेट है। तो इस तरीके के आप कुछ गेट्स पढ़ने वाले हैं और ट्रुथ टेबल्स भी आप देखेंगे।
तो ये था हमारा बुलियन लॉजिक, जिसमें आप बेसिकली बुलियन मीन्स होता है बाइनरी ज़ीरो और वन। सो ज़ीरो वन पर काम करने वाले डिफरेंट गेट्स को आप यहाँ पर देखेंगे। उसके बाद नंबर सिस्टम है। नंबर सिस्टम में आप base two, base eight, base sixteen वाले नंबर्स देखेंगे। सो नंबर सिस्टम क्या होता है, अभी तक आपने जितने भी नंबर्स पढ़े होंगे वो होंगे ज़ीरो से लेके नाइन तक, ठीक है। तो डिफरेंट डिजिट्स जो होंगे वो ज़ीरो से लेके नाइन तक होंगे। इन्हीं नंबर्स से आपके सारे मैथ्स के नंबर अभी तक बने होंगे। आप कोई भी नंबर लेंगे, आपको आपके उस नंबर में zero one two three four ऐसा करके five six seven eight nine, इनमें से ही कोई ना कोई नंबर मिला के आपका नंबर बना होगा। तो यहाँ पर क्या करने वाले हैं हम, यहाँ पर हम अदर नंबर सिस्टम्स भी पढ़ेंगे जिसमें बाइनरी है, ऑक्टल है, हेक्साडेसिमल है। जब हम बाइनरी नंबर पढ़ेंगे तो उसमें जो नंबर सिस्टम होगा उसमें ज़ीरो और वन होगा। ऑक्टल नंबर सिस्टम में ज़ीरो से लेके सेवन तक नंबर होंगे। आपके हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में ज़ीरो से लेके fifteen, that means total sixteen numbers होंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं ये बाइनरी सिस्टम है। टू मीन्स यहाँ पर दो नंबर्स होने वाले हैं, one and two. Eight means यहाँ पर एट नंबर्स होंगे, one two three four five six seven eight. तो टोटल एट नंबर्स यहाँ पर आप देखेंगे। ऐसे ही सिक्सटीन, तो यहाँ पर आप सिक्सटीन नंबर्स पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर इस नंबर सिस्टम में जितने भी नंबर बने बनेंगे वो ज़ीरो और वन से मिलकर बने रहेंगे। और जो हम मैथमेटिक्स में नंबर सिस्टम पढ़ते हैं वो है बेस टेन नंबर्स, जिसमें zero one two three four five six seven eight और नाइन तक ये टेन नंबर्स रहते हैं। तो इसको हम बोलते हैं डेसिमल नंबर, इसको बोलते हैं बाइनरी, इसको बोलते हैं ऑक्टल, इसको बोलते हैं हेक्साडेसिमल। ओके, सो ये नंबर्स हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर इस नंबर सिस्टम में हम इन सारे नंबर्स को पढ़ेंगे और बाइनरी नंबर्स का एडिशन पढ़ेंगे। अभी तक आपने जैसे फाइव फिफ्टीन प्लस फाइव को ऐड किया होगा तो ये ट्वेंटी आया, तो ये आपने डेसिमल नंबर सिस्टम में ऐड किया होगा। अभी हम जो नंबर्स पढ़ेंगे वो बाइनरी पढ़ेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो इसमें जितने भी नंबर बने होंगे वो ज़ीरो या वन से मिलकर बने होंगे। तो आपको इसका एडिशन यहाँ पर पढ़ना है।
तो ये जो नंबर्स थे ये बेस टेन नंबर्स थे, मतलब ये डेसिमल नंबर सिस्टम से बने होंगे, ये वाले नंबर सिस्टम से। और ये जो नंबर्स हैं ये बाइनरी नंबर सिस्टम से बने हैं। तो यहाँ पर जो बाइनरी नंबर सिस्टम है तो ये कहलाते हैं बेस टू नंबर्स, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनको डिनोट करते हैं। यदि ये डेसिमल नंबर सिस्टम है तो इसको बेस टेन लिख देते हैं, ये यदि बाइनरी नंबर सिस्टम है तो आप यहाँ पर बेस टू लिख देते हैं। तो बाइनरी नंबर सिस्टम का हम एडिशन भी देखेंगे। इसके बाद एनकोडिंग स्कीम्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है एनकोडिंग स्कीम। जैसे कि कंप्यूटर में आप जानते ही होंगे, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस क्या होती हैं? इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस वो होती हैं जो जो ज़ीरो या वन पर ही काम करती हैं। That means इसमें करंट ज़ीरो होगा या वन होगा, ठीक है। करंट मतलब ये इलेक्ट्रिसिटी जब आप पास करेंगे तो ये या तो ऑफ स्टेट में होगी या वन स्टेट में होगी, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जो कि ज़ीरो या वन पर काम करती हैं। तो जो डिवाइसेस जब ज़ीरो या वन पर काम करती हैं तब हम जब इसमें कुछ स्टोर करेंगे, इसके डेटाबेस में हम जब कुछ स्टोर करेंगे हार्ड डिस्क में, तो जो भी नंबर्स जाएंगे वो ज़ीरो वन ज़ीरो वन के फॉर्म में ही स्टोर होंगे। तो यदि मैं यहाँ पर ए लिखता हूँ तो वो कंप्यूटर उसको कैसे समझेगा? कंप्यूटर उसको कन्वर्ट करेगा बाइनरी नंबर्स में। बाइनरी नंबर्स में कन्वर्ट करके उसको फिर स्क्रीन पर प्रिंट करेगा, और जब भी स्टोर करेगा तो भी उसको बाइनरी नंबर्स में ही स्टोर करेगा। तो जब हम किसी नंबर को या कैरेक्टर को किसी बाइनरी में चेंज करते हैं तो उसकी कुछ स्कीम्स होती हैं, हम उसको कैसे चेंज करते हैं उनको हम बोलते हैं एनकोडिंग स्कीम्स। तो यहाँ पर डिफरेंट एनकोडिंग स्कीम्स है, आस्की है, I S C I I है, यूनिकोड है। तो इन एनकोडिंग स्कीम को भी हम अपने सिलेबस में डिस्कस करेंगे। इसके बाद concept of compiler and interpreter. Compiler और इंटरप्रेटर ये आपके लिए बहुत ही नए नाम होंगे क्योंकि ये यूज़ होते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में। अब प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस क्या हैं उसको हम यहाँ पर अभी डिस्कस करने वाले हैं। प्रोग्रामिंग क्या कहलाती है? जब आप कंप्यूटर को कोई इंस्ट्रक्शन देते हैं तो आपको उसको एक लैंग्वेज में देना पड़ता है। जैसे मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं आपसे हिंदी में बात कर रहा हूँ।
यदि आप कंप्यूटर से बात करना चाहते हैं तो उसकी एक लैंग्वेज होती है जिसको हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोलते हैं। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को कंप्यूटर कैसे समझता है, ये आपका एक कंप्यूटर है, उसको आपने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए। तो इन दोनों के बीच में काम करता है एक इंटरप्रेटर या कंपाइलर, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये। तो ये क्या करता है, आप यहाँ से इसको कुछ इंस्ट्रक्शंस देते हैं, ये उसको ज़ीरो वन ज़ीरो वन के फॉर्म में कन्वर्ट करता है और आपके कंप्यूटर को देता है। तो ये आपका कहलाता है इंटरप्रेटर या कंपाइलर। तो हम इसको भी डिस्कस करेंगे, इंटरप्रेटर या कंपाइलर क्या कहलाता है। उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में भी हम कुछ डिस्कस करेंगे, जो कि नीड फॉर ऑपरेटिंग सिस्टम है, introduction to functions of operating system है और यूज़र इंटरफेस है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम जैसा कि आप जानते होंगे, जैसे आप कंप्यूटर में अपने काम करते हैं तो उसमें माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो कि विंडोज़ है। ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट कंप्यूटर्स में यदि आप एप्पल के कंप्यूटर में काम करते हैं तो उसमें मैक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ठीक है। यदि आप किसी और कंपनी के कंप्यूटर सिस्टम में काम करते हैं तो उसमें भी कोई ना कोई ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो आप आप जिससे इंटरेक्ट करते हैं। तो उसके बारे में भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। तो ये आपकी फर्स्ट यूनिट थी, तो इसमें आपको इतना कुछ पढ़ना है और आपको जो फाइनल एग्ज़ाम में आएगा वो टेन मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ पर आएगा। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं और देखते हैं unit number two. So unit number two आपका कंप्यूटेशनल थिंकिंग एंड प्रोग्रामिंग है। सो कंप्यूटेशनल थिंकिंग, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थिंकिंग वर्ड ऐड है। थिंकिंग मीन्स होता है आप किसी चीज़ को कितने अच्छे से एनालाइज करते हैं, कितने अच्छे से उसके बारे में सोचते हैं। तो यहाँ पर आपको कंप्यूटेशनल थिंकिंग अपने अंदर डेवलप करना पड़ेगी और तभी आप कंप्यूटर के कुछ प्रोग्राम्स बना पाएंगे। तो यहाँ पर आपको चाहिए होगा लॉजिकल माइंड, जिसका यूज़ करके आप कंप्यूटर्स के प्रोग्राम बना पाएंगे और कंप्यूटर से अपने इंस्ट्रक्शन देकर बात कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम कंप्यूटेशनल थिंकिंग के बारे में पढ़ेंगे और प्रोग्रामिंग के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आप क्या पढ़ने वाले हैं, introduction to problem solving, problem solving cycle, analysing the problem, designing the algorithm, representation of algorithm using flow chart and pseudo code. तो बेसिकली कंप्यूटर के प्रोग्राम आप कैसे बनाएंगे उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके बाद अब यहाँ से स्टार्ट हो जाता है आपका पाइथन, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पूरी प्रोग्रामिंग क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की आपकी पाइथन बेस्ड ही है। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे formalization with the basics of Python programming, a simple hello world program. आप हेलो वर्ल्ड आप कंप्यूटर की स्क्रीन पर कैसे प्रिंट करेंगे उसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जैसे आपने देखा होगा कभी कंप्यूटर पर कुछ लिखा आता है, तो यदि आप चाहें कि मैं कुछ मैसेज प्रिंट करना चाहूँ कंप्यूटर पर प्रोग्रामिंग के थ्रू, तो मैं कैसे प्रिंट करूँगा, तो उसको हम यहाँ पर बना के देखेंगे। The process of writing the program, running it and print statement, simple data types, integer, float. यहाँ पर पूरा प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट आ जाता है। तो जब हम कंप्यूटर प्रोग्रामिंग पढ़ेंगे तब हम इन सारी चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर अब जितना भी जो दिया हुआ है पूरा आपका पाइथन प्रोग्रामिंग से रिलेटेड दिया हुआ है, तो इसको मैं अभी डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें, features of Python, comments, introduction to nos introduction the notion of variable and methods, ठीक है। उसके बाद आपको कई सारी चीज़ें, कंडीशनल स्टेटमेंट, ठीक है, स्ट्रिंग्स, लिस्ट, ये सारी चीज़ें आप तब समझेंगे जब आप प्रोग्रामिंग को पढ़ेंगे। तो जब हम इसको डिस्कस करेंगे आगे आने वाली वीडियोस में, तब हम उसको एक एक करके देखेंगे। अभी आपको अगर मैं कुछ बताऊंगा तो आपको यहाँ पर कुछ समझ नहीं आएगा, तो आपको ये समझना है यहाँ पर जो ये जो यूनिट है जो कि आपकी 45 मार्क्स की है, ये यूनिट पूरी पाइथन प्रोग्रामिंग पर बेस्ड है। तो यहाँ पर आपको कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग सीखना पड़ेगी, तभी आप यहाँ पर 45 मार्क्स ला पाएंगे, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं अब थर्ड यूनिट पर। थर्ड यूनिट अगेन आपकी थ्योरेटिकल यूनिट है। थर्ड यूनिट आपकी 15 मार्क्स की है। यहाँ पर आप कम सोसाइटी लॉ एंड एथिक्स से रिलेटेड चीज़ें पढ़ने वाले हैं, जिसमें cyber security, cyber safety, appropriate use of social networks, Twitter, LinkedIn and Facebook, safety accessing the website, आप वेबसाइट को कैसे सेफली एक्सेस कर सकते हैं, सेफली कम्युनिकेटिंग दी डेटा, आप डेटा को जब एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करते हैं तो इंटरनेट के थ्रू आपको क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है, आप कैसे आप उससे बच सकते हैं, तो हम ये, ये भी यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। इसके बाद इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के बारे में पढ़ेंगे। जैसे आप कम, आप एक सॉफ्टवेयर बनाते हो, कोई कंपनी कोई सॉफ्टवेयर बनाती है तो उसका प्रॉपर्टी राइट उस पर कैसे होता है, तो वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के अंदर आता है, हम उसको पढ़ेंगे यहाँ पर। Privacy law and fraud, cyber crime, phishing, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे इंटरनेट से रिलेटेड क्या-क्या यहाँ पर होता है। इसके बाद टेक्नोलॉजी एंड सोसाइटी के अंडर आप understanding the societal issues, e waste management, identity theft, gender and disability issues, ये सब के बारे में हम पढ़ेंगे। जैसे जेंडर एंड डिसेबिलिटी इशूज़ में आ, जेंडर बायस होने पर आप कंप्यूटर से आ, कितने जेंडर को कौन यूज़ करता है, जैसे लड़कियों को ज़्यादा यूज़ करने दिया जाता है या कम यूज़ करने दिया जाता है कंप्यूटर, या ऐसा समझा जाता है कि लड़के लोगों को ज़्यादा कंप्यूटर आता है, तो हम उन सारी चीज़ों को भी यहाँ डिस्कस करेंगे। डिसेबिलिटी इशू होने पर वो कंप्यूटर से कैसे बात कर सकता है, उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती है, उसके क्या सॉल्यूशन है, उसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर हमने लगभग सारा सिलेबस डिस्कस कर लिया है। तो यहाँ पर फर्स्ट यूनिट जो आपकी टेन मार्क्स की है, सेकेंड यूनिट फोर्टी फाइव मार्क्स की है, थर्ड यूनिट फिफ्टीन मार्क्स की है, टोटल सेवेंटी मार्क्स का आपका थ्योरेटिकल पार्ट है। तो आप समझ सकते हैं आपको सेकेंड यूनिट बहुत अच्छे से पढ़ना है। ये आपका सेवेंटी में से फोर्टी फाइव मार्क्स आपका यहाँ पर सिर्फ सेकेंड यूनिट से है, जो कि पूरी पाइथन प्रोग्रामिंग बेस्ड है। तो आपको, आप ये समझ जाइए कि आपको प्रोग्रामिंग यहाँ पर सीखना पड़ेगी। तो आप अभी से तैयार हो जाइए और देखिए, नेट पर सर्च कीजिए प्रोग्रामिंग क्या होती है। जब हम पढ़ेंगे तो इसको तो हम डिस्कस करेंगे ही, लेकिन आप इस बात को अपने दिमाग में रखिए कि हम यहाँ पर पाइथन प्रोग्रामिंग बहुत अच्छे तरीके से और पूरी प्रोग्रामिंग सीखने वाले हैं। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको अब एक आइडिया होगा कि हम क्लास इलेवेंथ में Computer Science में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका कोड, जो सब्जेक्ट कोड रहेगा वो ज़ीरो एट थ्री है। CBSE ने हर एक सब्जेक्ट के लिए सारे कोड्स दिए हुए हैं, अलग-अलग कोड्स हैं सबके, तो आपके सब्जेक्ट का कोड ज़ीरो एट थ्री है। यदि आप इससे रिलेटेड कोई भी मटेरियल चाहते हो आगे तो आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगा। आप यहाँ पर विजिट करते रहिए। मैं बहुत ही फ्रिक्वेंटली उसमें अपडेट्स कर रहा हूँ, तो नए नए मटेरियल्स वहाँ पर अपलोड हो रहे हैं। तो आपको क्लास इलेवेंथ से रिलेटेड, ट्वेल्थ से रिलेटेड सारी चीज़ें लगभग धीरे धीरे वहाँ पर मिलने लगेंगी। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और यदि आप मुझसे टेलीग्राम में कनेक्ट होना चाहते हैं या फिर आप फेसबुक में कनेक्ट होना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नीचे आप वहाँ पर जा सकते हैं, वहाँ पर क्लिक करके मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट हो सकते हैं। Thank you.